घर में बरकत लाने के तीस उपाय। नंबर एक, बटुए या रुपए को पैंट के पीछे वाली जेब में न रखें। नंबर दो, प्रतिदिन शरीर के सभी छिद्रों को तीन वक्त जल से धोएँ। नंबर तीन, शर्ट और पैंट की जेब फटी हो तो उसे ठीक करवाएँ। नंबर चार, गाय, कुत्ते, कौवे, चींटी और पक्षी के हिस्से का भोजन निकालना जरूरी है। नंबर पाँच, किसी भी देवता की दो तस्वीरें ऐसे न लगाएँ कि उनका मुंह आमने सामने हो। नंबर छः, घर की स्त्री का सम्मान करें। नंबर सात, बार बार थूकें और छींकें नहीं। नंबर आठ, दक्षिण दिशा में पैर करके ना सोएं। नंबर नौ, भोजन करने के बाद थाली में हाथ ना धोएं। नंबर दस, भोजन करते वक्त अजीब सी आवाज़ें ना निकालें। नंबर ग्यारह, परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन करें। नंबर बारह, छत पर रखी पानी की टंकी से पानी बहता हो तो उसे ठीक करवाएं। नंबर तेरह, झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी अतिथि की नज़र ना पहुंचे। नंबर चौदह, झाड़ू को पलंग के नीचे ना रखें। नंबर पंद्रह, वॉशरूम को गीला रखना आर्थिक स्थिति के लिए अच्छा नहीं होता है। प्रयोग करने के बाद उसे कपड़े से सुखाने का प्रयास करना चाहिए। नंबर सोलह, घर में काले, कत्थई, मटमेले, जामुनी और बैंगन रंग का इस्तेमाल ना करें, चाहे चादर, पर्दे या दीवार का रंग हो। नंबर सत्रह, खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से ना पकड़ें, ऐसा करने से खाना प्रेत योनि में चला जाता है। नंबर अठारह, किसी देवी देवता की एक से ज़्यादा मूर्ति या तस्वीर ना रखें। नंबर उन्नीस, सप्ताह में एक बार समुद्री नमक से पोछा लगाने से घर में शांति रहती है, घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और घर में लक्ष्मी का वास रहता है। नंबर बीस, जहां मदिरा सेवन, स्त्री अपमान, तामसिक भोजन और अनैतिक कृत्यों को महत्व दिया जाता है, उनका धन दवा खाने, जेल खाने और पागल खाने में ही खर्च होता रहता है। नंबर इक्कीस, पीपल के वृक्ष की जड़ में तेल का दीपक जला दें, वापस घर जाएं और पीछे मुड़कर ना देखें। नंबर बाईस, घर में देवी देवताओं पर चढ़ाए गए फूल या हार के सूखे सूख जाने पर भी उन्हें घर में रखना अलाभकारी होता है।
नंबर तेईस, किसी भी प्रकार का नशा ना करें। नंबर चौबीस, झूठ बोलते रहने से बरकत चली जाती है। नंबर पच्चीस, दांतों को अच्छे से साफ और चमकदार बनाए रखें। नंबर छब्बीस, थाली में कभी जूठन ना छोड़ें। नंबर सत्ताईस, भोजन करने के बाद थाली को कभी किचन स्टैंड, पलंग या टेबल के नीचे ना रखें। नंबर अट्ठाईस, भोजन करते वक्त वार्तालाप या क्रोध ना करें। नंबर उनतीस, नल से पानी का टपनक टपकना आर्थिक क्षति का संकेत है। टपकने टपकते नल को जल्द से जल्द ठीक करवाएं। नंबर तीस, घर को साफ सुथरा और सुंदर बनाए रखें। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी है? यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।